आप देख रहे हैं गोल्डन बुल्स आज अगर देखें गे तो बहुत जबर्दस पैनिक फाल मार्केट में आया है निफ्टी अगर देखें गे तो लगग पास्व प्लस पॉइंट का टॉप से अगर देखें तो फाल हो चुका है और बैंग निफ्टी दगबग 1500 से 1600 पॉइंट अगर टॉप से दिखेंगे तो फाल हो चुका है जो फाल है यह जो पैनिक सेलिंग आया है जबर्दस तरीके से आया है जो हमने कल लेवल्स प्रोवाइड किये थे आपको तो उसका डिसकस कर लेते हैं आज लेवल्स ने कैसे का कि और कल कौन से लेवल हमारे लिए पॉर्टन होने वाले तो निफ्टी का पहले आनेजिस कर लेते हैं कि मैं हमने कली लेवल्स आपको अपर साइड के लिए दिए जब मैंने बोला था कि अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके उपर की साइड आ करने की कोशिश करेगा तो यह अगरा से थोड़ी ज़र सस्टेंड करने की कोशिश की उसके बाद में जो स्लो एस्टेडी मार्केट में फॉल आया तो यह वाला जो लेवल्स थे हैं यह मल्टी टाइम टेस्ट हो चुके थे तो यह कही न कई वीक हो चुके थे यह वाली लेवल्स तो उसके नीचे जब क् बात यह कहीं पर भी हमें रिट्रेस्मेंट देखने नहीं मिला है यह पूरा शार फॉल हो चुका है मार्केट में और नीचे के सेड में अगर देखें हैं यह मेरे पास लेवल्स थे प्राइज लेबल्स जो थे यहां पर थे मैंने यहां पर शिट कर लिए तो यह भी टार् यह भी मैंने अपने टेलीग्रम चैनल पर डाला था मैं आपको दिखाऊंगा यह वाला अपका मिंग मूग आने वाला है यह वाले टार्गेट थे यह वाला भी टार्गेट था ट्वंट्योन थाजन टू हंडडेड एंट था तो यह अच्छ वह हो चुका है तो अभी कल के लिए क्या ट्रेट रहेगा तो अभी अगर देखेंगे तो मार्केट नेगिटीव हो चुका है तो डे लो जो यह आज का जो डेलो है मार्केट अगर फ्लैट ओपन होता है और इसके नीचे निकलने की कोशिश करता है तो सिंपल सा रखेंगे यह डेलो जो आज का है इसके नीचे हम फूट साइट के बोजिशिए बनाएंगी जिसका टारगेट जो है 21,100 टारगेट होने वाल है हमारा उसके बाद अगर देखेंगे तो 21,050 का ही हमारा फाइनल टारगेट होने वाल है अगर उसके नीचे ही मार्केट निकली की कोशिश करेगा तो हमारा जो नेक्स टार्गेट होगा यह वाला जो गैप रिजन है उसके तोड़ा सा हम 21,850 का जो है यह वाला लेवल जो है यह हम पकड के चलेंगे यहां तक मार्केट 30 से लेके थर टार्गेट के मिल सकता है यह तो सिंपल सा है कल के लिए अगर डेलो आजकर देलो ब्रेक करता है तो 21100 हमारा स्ट टार्गेट होने वाला है उसके बाद 2150 होने वाले और इसके बीदी नीचे निकलता है मर्क्ट तो 20 यह हमारा थार्गेट होने वाले तो उसका बुरिश सेंटिमेंट मार्किन दिखा रहा था तरीके से मार्केट ऑपन गैप अपन होने के बाद रेजिटर्स के पास ओपन हुआ उसके बाद जो सेलाफ चालू हुआ है वह भी रेट्रेस्मेंट मार्केट ने दिया नहीं यहां पे थोड़ा सा पूल बैक आने बाद कंटिमूस से लिए कंटिम हो चुका था और यह मैंने आपको कल के अनलिसिस वीडियो में बोला था कि अगर यह वाला मार्केट अगर यह 45,000 475 मार्केट के पास कुछ सपोर्ट नहीं करने हैं और नेक्स्ट करने की कोशिश करेंगे कि कल अगर अगर फ्लाइट या गाप उपन होता है तो एक यहाला जो कैंडल आज का डे का बहुत ही बड़ा कैंडल ए और यहांपर कहीं पे मार्केट कैंडल करके क्लोजिंग कर सकता है तो यहां पर साइड जो है कॉल साइड के लिए कुछ बने का नहीं अगर वर्सल भी आता है तो हम वेट एंड वाच करेंगे अगर यहां पर फ्लैट उपन होके अगर डेलो निकलता है डेलो अगर ब्रेक करने की कुछिश करेगा तो नीचे साइड जो है लगबग 400 से 500 पॉइंट का तो सेलिंग अगर कंटीनु होता है सेल अगर कंटीनुशन में होता है तो हम यह वाला टार्गेट एक्सपेक कर सकते एकल के लिए अगर फिनिफ्टी अगर देखेंगे को फिनिफ्टी का भी एक बहुत है अच्छा पैटन बन रहा था जो कि मैंने स विडियों में तो यह मैंने आपको अपरसाइड के लिए कि टार्गेट दिये थे और यह डाउन सट के लिए प्यंफिक का एक टार्गेट दिये थी जो कि यह प्रायजेश्डिय कट्री मर्केट ने जैसे मैंनेmist ड्राउ किया था यह पर यहांसे हमार्केट तो यहाँ प मैं आपको टेलिग्रम चैनल पे दिया था मैंने फ्री अबडेट दिता हूं मैं आपको एक बार दिखा दिता हूं तो अगर देखेंगे तो रेजस्टन के पास ही open वह था घया च्छा तो लगहाँ सister आर्ग pig के और वॉपन हुआ उसके बाद में से सेम राइंकंग हुआ। कुछ स्भी नहीं कलर दे लिए ए संट सेलिंग ही चला की। पैटर्न फेल हो चुका है कि यहां से मार्केट ने ब्रेव डाउन दिया है जब यह ओपन होने के बाद यहां पे लग रहा था कि यहां से बाउस आ सकता है तो वह हुआ रही तो सेलिंग कंटीनू रहा और यह मैंने ड्रॉ किया था परफेक्ट ली टार्गेट आ गया हाला कि अगर निकालता है तो अगर यह यह वाला जो है सपोट यहां पे सपोट है तो मार्केट यहां तक एक बार आ सकता है जो कि लेवल में अपको प्राइस लेपन डगा देता हूं कि 19,970 जो है यह हमारा टार्गेट करें अगर बात करेंगे अगर यह पैरिंग सेलिंग अगर सेल अफ कंटीनू होता है यह वाला हमारा टार्गेट नेक्स टार्गेट जो है अगर अगर अच्छा सेल अप अगर कंटीनू होता है तो यह वाले हमारे टार्गेट रहेंगे अगर मार्केट इसमें भी रहेगा अगर मार्केट गैप आप यह फ्लाट ओपन होकि उपर जाने की कोशिश करेगा इसमें इसमें इंसाइड कैंडल बन जाएगा तो इसको फ अगर की फाइदा नहीं होगा तो अगर गैप अपो या फ्लैट ओपन हो कि उपरने के लिए कोशिश करेगा मारके तो हम वेट एन वाच करेंगे फिर नेखने हम ट्रेट करेंगे तो यह था निफ्टी बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो फ्रेंड्स लाइक और सब्स्राइब कर देना और यह मेरा टेलिग्रम चैनल है गोल्डन बुल्स नाम से इंटरफेस आप देख सकते हो यहां पर हम निफ्टी बैंक निफ्टी फिनिफ्टी डेली आनिजिस वीडियो कुछ स्विंक ट्रेडिंग के लिए स्टॉक मुल्टि बैगर स्टॉक्स पेनी स्टॉक्स जो है कभी मैं यहां पर अपडेट देते रहता हूं तो आप इसका फाइदा उटा सकते हो और यह मेरा टेलिग्रम चैनल है यहां पर अगर आप देखेंगे तो मैंने बारा बच के तीस मिनिट पर पैतीस मिनिट पर अगर आप पर अज़ीं इस ने 177 का है नहीं है कि यह वाले जो सोते हैं यह एजूकिश्चनल पर पस के लिए मैं टेलिग्रम चैनल पर शेयर करता है रहता हूं अगर आपको इसका फाइदा उठान तो आप तो आप रबर से भी जूड शकते हो और टेलिग्रम चैनल से जूडने के लिए आप यह जो QR कोड आपको दिख रहा है रेट एंड कॉर्णल में अपने मोबाइल से इसको आप स्कैन करके आप इस चैनल से जूब सकते हो तो यह था आज के लिए उतना है वीडियो अच्छा लगा तो शेयर सब्सक्राइब कर देना आज के लिए इतना है थैंक यू झाल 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 झाल